हेलो फ्रेंड्स, ताकत और हेल्थ से भरपूर इम्यूनिटी बूस्टर, पूरे सालों साल एकदम रहे एनर्जी से भरपूर। इस तरह से बनाएं अलसी और गोंद के लड्डू। ये बहुत ही हेल्दी होता है और बहुत टेस्टी होता है। इसको बनाना भी बहुत आसान है। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट में लिखें रेसिपी कैसी बनी है और इंस्टा फेसबुक पे हमको फॉलो ज़रूर करें। देखिए कितना बढ़िया बन के आया है और बहुत ही टेस्ट वाला होता है और बहुत ही हेल्दी होता है। तो इसके लिए 200 ग्राम फ्रेश अलसी है जिसको मैं अच्छे से धुल के इसको सुखा ली हूँ। 300 ग्राम में गुड़ है, इसको मैं अच्छे से बारीक कट कर ली हूँ। 100 ग्राम गोंद है, 50 ग्राम 2 चम्मच नारियल बुरादा है, 50 ग्राम कटा हुआ मैं काजू रखी हूँ। आप लोग अपने मुताबिक और ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हैं। अलसी को 5 से 6 मिनट मीडियम फ्लेम पे भूनें। देखिए चटकने लगा है। इस, इस स्टेज पे हम इसको गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। फिर इसमें हम और पैन में आगे का प्रोसेस आप लोग को दिखाऊंगी जो कि बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। आप लोग देखेंगे और वैसे ही बनाएंगे तो आपका लड्डू भी बहुत मज़ेदार बनेगा। 2 चम्मच में इसमें घी डाली देसी। ये घी अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें मैं गोंद डाल के अच्छे से भून लूँगी। देखिए कितना बढ़िया आसानी से भुन जा रहा है, आप लोग देख सकते हैं। ऐसे ही भून के इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। इसी में हम जो थोड़ा बहुत ड्राई फ्रूट रखी हूँ उसको भी मैं भून लूँगी, अच्छे से भून के निकाल लूँगी। फिर देखिए ऐसे थोड़ा थोड़ा ब्राउन हो जाता है ना, तो वो क्या होता है कि सौंधा सौंधा हो जाता है, खाने में भी अच्छा लगता है। और ये इसको साइड करके एक बर्तन में रख लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया से गोंद को हम कटोरी से इसको हम मैश कर लेंगे। एकदम इसको पाउडर फॉर्म में कर लेना है। देखिए एकदम ऐसे ही। फिर इसको अलसी को डालें मिक्सर ग्राइंडर में, इसमें 3 इलायची डालें खड़ा फ्लेवर के लिए, आप लोग ना चाहे तो ना डालें। इसको हम एक पाउडर बना लिए, एकदम पाउडर फॉर्म में होना चाहिए ताकि आपका लड्डू बनके एकदम तैयार हो अच्छे से टेस्टी। अब चलिए एक दूसरा पैन ले लेते हैं, उस पैन में भी डाल सकते हैं। मैं दूसरा पैन दिखा रही हूँ आप लोगों को, उसमें डाल रही हूँ। और ये गुड़ डाली, गुड़ मेल्ट हुआ तो इसमें हल्का 1 चम्मच घी डाले इस स्टेज पे, पानी उनी नहीं डालना है। और जब हल्का सा एक तार की चाशनी, हल्का तार की चाशनी, ज़्यादा चाशनी नहीं चढ़ाना है, नहीं तो लड्डू आपकी टाइट हो जाएगी। इस स्टेज पे इसमें हम देखिए एकदम सेम ऐसा ही होना चाहिए। तो इसमें जो हम पाउडर बनाए हैं और गोंद का जो कूट काट के बनाई हूँ पाउडर, सबको इसी में डाल देंगे, ड्राई फ्रूट भी इसी में डाल देंगे और इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। आप लोग एकदम सेम देखिए, सेम देखेंगे, प्रोसेस करेंगे तो उसी तरह से आप लोग का बहुत टेस्टी और हेल्दी लड्डू बनने वाला है। ये देखिए इसमें सब चीज़ डाल के नारियल बुरादा भी डाल दी मैं, और फिर इसको 2 से 3 मिनट लगातार गरम-गरम मिलाते रहेंगे। फिर एकदम डो फॉर्म में आ जाता है। देखिए एकदम डो फॉर्म में आ गया। फिर इसको आसानी से हम लोग बना लेंगे, बहुत आसानी से बन जाता है। ये देखिए जो आप लोग स्क्रीन पे सामने देख सकते हैं, थोड़ा भी दिक्कत नहीं होती है।
कितना बढ़िया देखने में लग रहा है, उतना टेस्टी भी होता है। तो आप लोग बनाइए, किसी को खुश करना हो तो उसके लिए बनाइए, आपके घर में तारीफ़ ही तारीफ़ मिलेगा। बहुत टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। ये देखिए, तो एक एक करके मैं लड्डू बना के आप लोग को दिखा रही हूँ। प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हेल्दी और टेस्टी लड्डू बहुत लोग बना सकें। और कमेंट में आप लोग लिखिए कि कैसा बना था अलसी का लड्डू, ताकि हमको पता चले कि हमारा रिस्पॉन्स कैसा है आप लोगों के सामने। ये देखिए, सुपर टेस्टी अलसी का लड्डू, इसमें गोंद मिक्स है, ड्राई फ्रूट है, बन के तैयार है। आप लोग देख सकते हैं। धन्यवाद, है ना। प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। Thank you so much.